आज से मैं एक व्लोगिंग स्टार्ट कर रही हूं आज के दिन मैंने क्या क्या किया एक शोटा सा वीडियो व्लोग किया मैंने तो प्लीज अगर कुछ गलतिया हो तो इग्नोर कर देना और कोई सजेशन अगर हो मेरे लिए यूँकि I am totally new about this तो प्लीज कुछ सजेशन मिले तो अच्छा होगा तो अब जरा देख लीजी मेरे वीडियो यह मेरा first try है तो अगर अच्छा चले तो मैं यह चैनल को continue करना चाहूंगी देखते हैं क्या होता है तो फिलाल मैं बिंगॉली हूं तो एक क्या कहते हैं एक ritual आ रहा है हम कुछ दिन्यों की अंदर जो मेरी husband के लिए है जिसको बिंगॉली में कहते है जामाई शोष्टी तो उसी की वेसिस में यह एक शौपिंग मैंने किया है तो बस थोड़ा सा चोटा मोटा कुछ घर का सामान भी है उसके अंदर तो ऐसा नहीं के हम shopaholic है फिर भी थोड़ी बहुत जो जो घर में लगता है वो हम खरीज लेते हैं useful अगर हो तो और value for money अगर हो तो और एक बात थी मैंने एक व्लॉगिंग मतलब एक शौपिंग व्लॉगिंग भी ट्राई किया था तो कैमेरा लेके वो शौपिंग मॉलर मुझे अंदर आने नहीं दिया तो क्यूंकि उनके कुछ रेवलेशन और सिकुरिटी परपस कुछ प्रब्लम हो सकती है तो इसलिए उन्होंने हम मुझे को कैमेरा लेके नहीं अंदर आने दिया तो वो नहीं हो सका फिर भी जो शौपिंग मैंने किया था बस उसका ही कुछ रिव्यू डेमो जो भी हो मैं दिया तो प्लीज आप देखिए अगर अच्छा लगते लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरी न्यू वीडियो देखने के लिए और मुझे अपना नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए भी कुछ मोटिवेशन चाहिए तो लाइक जरूरी है तो अगर अच्छा लगते तो लाइक जरूर कीजिए बस देखिए मैंने कुछ वीडियो दिया है क्लातलि वीडियो भी वीडियो मैंने क्या स्टार्ड़ू चाहिए और मैं मैं स्टार्ड़ का । क्य क्यीं अच्छार्ड़ूद्सेश्क्राट रड़िवेश्सेश्स प्रूर के बसक्लाने का ह। यह पया तो मेरी चुछूल कम झाल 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 यहां आने वाली है कल्यानी हाईवे जो शुत्पुत्टु मुद्धुम्ग्रम के सिंटर में पड़ता है यह हाईवे एक्चिली बेयागपुर हाईवे और पिल घरिया हाईवे के संग एटच्ट है यह बहुत ही इंपोर्टन्ट हाईवे है तो मैं बस उधर से ही गुजर रही हूं एक मॉल में जाने के लिए यह बहुत है डाए तरफ है एक फेमस कॉलेज आचर जो प्रफुल्ल चंद्र कॉलेज जहां से मैंने ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है और आगे जाके एक फेमस रोड है जो शाजी रहाट मोर कहें के फेमस है उसके बाद मॉध्यम ग्राम स्ट्रीट है जहां से मैं मॉल की तरफ जा रही हूं और यहां से शुरू हता है मुध्धम ग्राम स्ट्रेशन नीचे की रस्ता और मैं फ्लाई ओवर से जा रहे हूं बाई स्ट्रेशन को मैं क्रॉस करूंगी यह रहा स्ट्रेशन आप देख सकते हो बाई तरफ यह मुध्धम ग्राम स्ट्रेशन है जो श्रीयालदा से कनेक्टेड है और यह आगे जाके मुध्धम ग्राम की फ्लाई ओवर खत्म होने वाला है जो मुध्धम ग्राम की चौर रस्ते पर कनेक्टेड है यहाँ पर आप देख सकते हो डाई तरफ बाई तरफ बहुत ही अच्छे अच्छे शोरूम है ब्रैंडेट शॉप है बहुत सी मॉल है जहाँ पर ब्रैंडेट अच्छे अच्छे कपरे मिलते हैं चीज मिलते हैं तो यहाँ पर बहुत ऑप्शन है आपके कुछ चीज ढूनने के लिए इधर उदर ज्यादा भागदर नहीं करना पड़ता है और सबसे ज्यादा अच्छी बात है यहाँ पर बहुत सी ओफर डिसकाउंट मिलता है जिससे मतलब आपका जो चीज ब्रैंडेट हो वो थोड़ा सा सस्ते में मिल जाता है और आप देख सकते हों यहाँ का पॉपॉलिशन इतना ज्यादा है और यहाँ इतना क्राउडेट है कि टू हुलियार और फोर हुलियार लेके जाना मतलब रियली पैन्फुल है मैं यहाँ आके रुप के सीटी लाइफ के सामने यह मंधमग्राम की बहुत अच्छी मॉल है और आगे जाके मंधमग्राम चाओ रस्ता है और आगे यह नजरूल स्टेडियम है अपोजिट साइट में भी एक मॉल है जिसका नाम है बीराट बजार मैं सीटी लाइफ के यह एक चोटा सा मोमो का शॉप है वाउ आप सब तो जानती ही होगे तो मैं इसके अंदर जाने वाली हूँ आप तो देख सकते ही होंगे यहाँ पर बहुत सारी ओप्शन है यह जिन सेक्शन है बहुती सुन्दर सजावट है बट अनफॉर्चुनेटली हम वीडियो नहीं कर पाए तो बस जो भी खरीदधरी हमने वहाँ पर किया था थोरा सा उसका रिव्यू देने वाली हूँ यह कुछ सामान है यह शॉपिंग वेसिकली हुआ है हमारे जो बिंगॉली डिच्यूल है कुछी दीनों में आने वाली है जामाई शोष्टी उसी की वेसिस पर है तो उस दिन जो दामाद होते हैं वो अपने ससूर को या सास को कुछ गिफ्ट देते हैं और बैक टू रिटर्न भी सास ससूर कुछ देते हैं और कुछ भगवान अच्छे से बना के दामाद को खिलाते हैं ऐसा एक रिचूल है तो उसी वेसिस पर हमने कुछ ससूर और दामाद के लिए कुछ खरीदड़ी की वही प्राइज के साथ प्रोड़क्ट क्वालिटी भी हम दिखाएंगे यह एक वाइट शाट है हस्बेंट के लिए मैंने लिया पहले खोल लेती हूँ बहुत ही एक अच्छा डिजाइन है इसके उपर देखिए यह चोटी-चोटी बहुत ही एक सुन्दर पैटरन की डिजाइन है ब्लैक टाइब ब्रैंट की है यह और यह पूरा कॉटन की है इसमें एक ओफर चल रहा था बाइवन गेट वन में तो इसके साथ मैंने यह और एक शर्ट लिया हस्बेंट के लिए दोनों कलर अलग है एक वाइट एक ब्लू तो यह दोनों ही ओफर में आ रहा है यह 49.9 का है इच मगर ओफर में ये बाइवन गेट वन है तो हो गया इच 250 का बहुत अच्छा प्रैस था यह और एक मैंने लिया है ये मेरे पापा के लिए यह भी बहुत अच्छी फ्रेब्रिक है इसका प्राइस भी 499 है पर यह भी एक ओफर में आया बाई वन गेट वन का इसके साथ मैंने यह लिया आए यह दोनों कलर का यह ड्राफ्ट उड कहके एक ब्रैंड है बहुत ही अच्छा ब्रैंड है जिसका फेब्रिक बहुत अच्छा है और 100% कॉटन है तो यह दो कलर मैंने लिया है बहुत अच्छी ओफर में मुझे मिला दो और यह एक एक बिटर मैंने लिया मेरे घर में नहीं था एक था जो तूट गया इसलिए खरीदा यह वारावाला मैंने खरीदा स्टेनलेस स्टील का है तो इसका प्राइस है सेवेंटी नाइन होफुल और यह मैंने एक मैंगो जूस लिया है जो अलफेंसो का है यह आमरस है प्रिमियम क्वालिटी का अलफोनसो का आमरस जो वन लिटर का है इसका प्राइस है नाइन्टी नाइन यह रहा नाइन्टी नाइन में एक लिटर तो यह ओफर चल रहा था एक के साथ एक फ्री बाइवन गेट वन फ्री तो मैंने यह दो ले लिया तो बहुत ही अच्छा था और कुछ शॉपिंग है किया था मैंने वह विशाल मेगा मार्ट कहके और एक मॉल से तो वहाँ पे भी कोई भी कैमेरा अलाव नहीं है तो इसलिए मैंने भी कोई रेकॉर्ड नहीं किया तो क्या-क्या शॉपिंग किया मैं थोड़ा बहुत दिखा देती हूं कि पहले ओपेन कर लूँ यह एक स्मेशर है स्टेनलेस स्टील का कुछ भी आप स्मेश कर सकते हो स्टेनलेस स्टील का है बहुत हैवी भी है बहुत सुन्दर है तो यह मुझे बहुत अच्छा लगए इसलिए ले लिया इसका प्राइज है सेवेन नाइन एम आरपी है वान जिरो फॉर तो यह मुझे सेवेंटीनाइन में पड़ा यह विश्वाल मेगा मर्ट में एक होम सिलेक्ट कहेगे एक प्रोड़क्ट का है इसको खोल लेती हूँ बहुत ही है मतलब बहुत स्टाइडी भी है मतलब आप अगर इसको जोर उससे प्रेस भी करोगे तो यह बेंड नहीं होगा स्टेंलस्तियल का क्वालिटी हूँ नहीं JO नहीं है दुसरी चीज मैंने लाई यह वाला यह करवर है बैक्न स्क्रवर जो बहुत हैंडी है और अच्छा भी है कियूंके पैक में हाथ ज्यादा तर नहीं पहुँच पाती है तो उसलिए मैंने यह लिया ये होम सिलेक्ट का है ये प्राइज है 490 और अफर प्राइज और MRP है 75 तो ये बहुत अच्छे दाब में मुझे मिल गया ये लुफा के साथ अटच्ट है पहले खोल लेती है और कलर भी बहुत मुझे पसंद है ये एक्वा कालर इसका जो लुफा है वो बहुत सॉफ्ट है मतलब इसना सॉफ्ट के अपको ज्यादा हर्ट नहीं करेगा और ये एक रसी से बंधा हुआ है थागे से यहां दो होल है जिसके थ्रू ये बंधा हुआ है तो अगर अगर कभी खोल भी जाए तो आप खुद ही इसको सिलाई करके फिर से जोड सकते हो और ये बहुत सॉफ्ट है ये हट नहीं करेगा आपको ये बहुत हैंडी भी है आपके जहां जहां मतलब हाथ नहीं जाएगा तो आप वहां से ये चला सकते हो और ये ब्रेक भी नहीं होगा इतना अच्छा क्वालिटी का है दूसरी जो है तीसरी जो है ये दो स्नैक्स प्लेट मैंने खरीदा बहुत ही अच्छा शेप का है और डिजाइन भी बहुत अच्छा है ये मिला माइन का है तो मैं ये डिजाइन ही चाहती थी बट ये डिजाइन एक ही था तो मुझे दोनों डिजाइन अलग-अलग लेना पड़ा तो यह स्नेक्स के लिए मैंने लिया है बहुत ही सुन्दर डिजाइन है इसका प्राइस परा मुझे 35 69 MRP है 35 नेक्स्ट मैंने लिया यह जार ड्रिंक्स जार यह बहुत अच्छे कलर का है ब्लैक कैप एंड ब्लू स्ट्रॉव है इसका बहुत अच्छा है क्वालिटी और इसका कलर दोनों दो तरफ से दो है एक उपर का ग्लास और नीचे का ब्लू शेड़ेट तो बहुत अच्छा लागा मुझे यह 149 का है MRP बट यह मुझे 50 परसंट डिसकाउंट में 75 के असपास पड़ा तो यह बहुत अच्छा पार्चस है मेरे लिए क्योंकि यह ऑल्लाइन में भी बहुत कॉस्पली है और कुरियर चार्जस लेके तो ज्यादा ही कुछ हो जाता है तो यह बहुत अच्छा है बहुत हार्ट क्वालिटी का कैप है यह इसका इसके साथ मैंने और एक लिया जोड़ी यह योलो कलर का और प्लेन ग्लास सिंगल ग्लास कलर योलो मेरा फेवरेट नहीं है बट कोई और कलर मुझे नहीं मिला अच्छा तो योलो ही लिया बाकी सब ब्लैक था तो इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है यह भी सेम 149 तो MRP है इसका 50% ओफ डिस्काउंट है तो 75 के आसपास है इसका प्राइस और यह 500 एमेल का है 500 एमेल की है सो यह दो जार मैंने लिया एक साथ हस्बेंट के लिए और एक मेरे लिए और यह वाला मुझे लेना है यह मैं हस्बेंट को दूंगी और एक चीज है यह सर्विंग ट्रे मुझे बहुत अच्छा लगा यह भी मैं ओफर में ही लाई इसका एक ओफर है अगर एक बाई टू एट 129 तो एक के साथ एक फ्री जैसा ही हो गया एक का प्राइस है 129 तो यह दोनों मैंने लिया है इसका प्रिंट मुझे बहुत अच्छा लगता है और actually i love playpot ४ जैसा कि तस्वीर मुझे बहुत हची लगता है 12 कर तस्वीर बहुत भी सुंदर दीख रहा है वाइट के अंदर और यह एक ये दोनों ही प्रिंट मुझे बहुत अच्छी लगी बाकी प्रिंट थोड़ा सा अजीब टाइप का था इसलिए मैंने ले लिया तो ये दोनों ही लिया और इसका क्वालिटी बहुत अच्छा है ये मेला माइन के बहुत हेवी भी है ये प्लाटिनम सीरिस का है इसका MRP यहां पर लिखा है ओफर प्राइस 129 एंड MRP 189 तो ये भी एक बहुत अच्छी बाइंग हुई है 129 में दो तो बहुत ही अच्छा एक ओफर था ये अगर आप इच खरिदने जाओ तो 189 देना पड़ेगा आपको तो इसलिए दो लेना ही अच्छा है और इसका डिजाइन थोड़ा अलग है ये राउंड शेप का है इसका हैंडल ये भी क्वालिटी बहुत अच्छी है इसका बट इसमें कोई टाग नहीं लिखा गया है कि ये मिलामाइन का है या नहीं कुछ भी नहीं लिखा है पीछे पेट क्वालिटी बहुत अच्छी है एवी भी है और इसका हैंडल डिजाइन थोड़ा सा अलग है ये राउंड शेप का है उपर से और ये थोड़ा ये गया है तो ये दोनों ही मुझे बहुत अच्छे लगा तो ये ही थोड़ा चीज मैंने खरीदा है जो घर के लिए इंपोर्टेंट होगी तो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करना शेयर करना और सब्सक्राइब करना मोटिवेशन के लिए ये बहुत जरूरी है मेरे लिए प्लीज करना अगर अच्छा लगे और कोई सालिशन हो तो फिर भी वो भी देना थैंक्यू